Welcome back to GST Ram Prakash Gautam YouTube channel और आज हम लोग चर्चा करेंगे देश के सबसे बड़े उद्योगपति में शुमार थे जिनका नाम RAM KRISHNA Dalmia के। जेब थी खाली, पंडित ने डालमिया का हाथ देकर कहा था, एक हफ्ते में बदल जाएगी तुम्हारी किस्मत। डालमिया ने अपनी लाइफ में टोटल छह शादियां की। सट्टेबाज से उद्योगपति तक का सफर RAM KRISHNA Dalmia की कहानी आज हम लोग डिस्कस करेंगे, जो आजादी के पहले देश के बड़े उद्योगपति में से तीन उद्योगपतियों में से इनका नाम आता था, वो थे RAM KRISHNA Dalmia. RAM KRISHNA Dalmia के बारे में उनकी ही बेटी, RAM KRISHNA Dalmia की बेटी नीलिमा डालमिया अधर ने एक उनके नाम पे पुस्तक लिखी है, Father Dearest the life and times of R K Dalmia, जिसमें वो बहुत ज्यादा कुछ विस्तार में बताई है अपने पापा के बारे में। RAM KRISHNA Dalmia का जन्म सेवंथ अप्रैल 1893 में राजस्थान के चिड़ावा कस्बे में हुआ। देखिए इस कहानी को सुनिए और जानिए कि एक सट्टेबाज लड़का किस तरह से देश का इतना बड़ा उद्योगपति आदमी बन जाता है। पूरी कहानी ध्यान से समझिएगा। सट्टा बाजार की लत थी और जिन जिस बाजार की लत ने डालमिया की साख को खत्म कर दिया था। सट्टा बाजार में ये पैसा लगाने वाला ये लड़का कलकत्ता में रहता था और एक बार इन्होंने अपने फादर से 500 रुपया चुराया। हालांकि वो रुपया बाद में इन्होंने दुगुना करके जिस फर्म में इनके पापा काम करते थे उसके मालिक को लौटा दिया था। और उस 500 रुपया को सोचिए, ऐसा मुसीबत आ गया था इस इंसान के पास जो रुपया को चोरी करना पड़ गया था, क्योंकि सट्टा बाजार की आदत जो थी, लत जो थी, वो बहुत खराब थी। रास्ते चलते आप लोग रोड पे देखते होंगे कि कुछ पंडित बैठे रहते हैं जो हाथ देखते हैं। रास्ता चलता एक पंडित ने इनका हाथ देखा और इनको कहा कि तुम अगले एक हफ्ते में अमीर हो जाओगे, तुम्हारे हाथों में एक लाख पचास हजार रुपया होगा। ये बहुत ही हैरान करने वाली बात थी कि जिस शख्स के पास पांच रुपया नहीं है वह शख्स एक लाख पचास हजार का मालिक बनने वाला है पंडित के अनुसार। और उसमें क्या होता है कि हुआ भी इसी तरह से, चांदी का दाम बढ़ने लगा और उन्होंने क्या किया, लंदन में चांदी के चार फर्म ऐसी थी जिसका जान पहचान था डालमिया जी को, वहां से इन्होंने फायदा उठाया और हजारों रुपया की चांदी बुक, बुक करवा लिया। और उनके पास जेब में तो पैसा थे नहीं, लेकिन किस्मत ने कह रखा था जैसा कि पंडित ने इनको कहा था, और हजारों रुपये का चांदी बुक करवा लिया। चांदी का दाम अनायास क्या होता है कि देखते देखते इतना बढ़ जाता है कि उनका वह कीमत जो बुक किया उससे उधार से, दोस्त से, यार से लेके और पापा के वो पांच सौ रुपये से ये व्यापार में इस तरह से पैसा वापस पाए, इतना वापस पा लिए कि बिल्कुल ही पंडित की कही बात एक हफ्ते में इनके पास डेढ़ लाख से ज्यादा रुपया था और इन्होंने बाकी सारे उधार भी चुकता कर दिया। और कलकत्ता के व्यापार जगत में यह शख्स एक बहुत बड़ा व्यापारी बन के उभर के आया था। चांदी को लेकर जब ब्रिटिश सरकार ने 20 के दशक में अपना नियम बदला तो डालमिया की किस्मत ऐसी बदली। एक कहावत भी है ना, चांदी काटना, वो यही कहावत, यहीं से वो कहावत शुरू होती है डालमिया जी से। डालमिया इंडस्ट्री ने 20 से 40 के दशक के बीच, यानी 1920 से 1930, 1940 के बीच में देश में बहुत तेजी से विस्तार किया। देश के हर कोने में उनका नाम हो चुका था। एविएशन से लेकर मीडिया तक तमाम बिजनेस सेक्टर उनके पास थे। सीमेंट, कपड़ा उद्योग, आयरन उद्योग, मीडिया, बैंकिंग, इंडस्ट्री, सारे के सारे ऑफिस खुल गए थे। खाने पीने का सामान हर जगह ये पहुंच चुके थे। और उस समय जिन्ना से इनकी गहरी दोस्ती थी। जी हाँ, जिन्ना जो भारत से अलग होकर के बने राष्ट्र पाकिस्तान के पिता कहलाते हैं, मोहम्मद जिन्ना से इनकी अच्छी दोस्ती थी, जो कि पाकिस्तान के संस्थापक और मुस्लिम लीग के नेता हुआ करते थे। जिन्ना और डालमिया में बहुत सारे अवगुण भी थे, बहुत सारे दोनों की बातें नहीं भी मिलती थी, लेकिन फिर भी दोनों एक दूसरों के दोस्त थे। अब जिन्ना ने उन्हें दिल्ली का अपना बंगला बेच दिया था। दिल्ली में जो ये स्क्रीन पे आप घर देख रहे हैं, ये मोहम्मद जिन्ना का था, जो बाद में डालमिया जी को बेच दिया गया। जब जिन्ना ने अगस्त 1947 के दूसरे हफ्ते में हमेशा हमेशा के लिए भारत छोड़कर दिल्ली से जा रहे थे, तो अपना यह बिल्डिंग जो कि टेन औरंग, औरंगजेब रोड, जो कि अब कलाम साहब के रोड के नाम से जाना जाता है, यह बंगला डालमिया जी को दे दिया था। और जब भी जिन्ना दिल्ली आया करते थे तो इस नाम का फिर डालमिया हाउस, इस मकान का नाम, इस बंगला का नाम, इस घर का, इस महल का नाम पड़ गया था डालमिया हाउस। और जब भी वो आते थे तो यहाँ पे जिन्ना साहब जब भी आते थे इंडिया पाकिस्तान से, तो इसी बंगले पे वो रुका करते थे डा-, डालमिया हाउस में, और बहुत सारे बातचीत उनसे किया करते थे, चाहे वो सीक्रेट्स हो या राजनीति की बात हो, सारी बातें यहाँ पे वो लोग करते थे। अब जिन्ना, सॉरी, डालमिया जी जो थे, अपने लाइफ में टोटल छह शादियां की थी। और पहली शादी, डालमिया जी की जो पहली शादी हुई थी वह बहुत कम उम्र में हो गई थी। डालमिया जी की पहली शादी जो हुई थी, उनकी पहली पत्नी थी नर्मदा। उनकी उम्र महज 12 साल थी जब इनकी शादी हुई थी, लेकिन 2-3 साल में ही नर्मदा जी की मृत्यु हो जाती है। और उसके बाद इनकी मम्मी ने, डालमिया जी की मम्मी ने इनकी दूसरी शादी दुर्गा जी से करवाती हैं और दुर्गा के साथ जिंदगी भर खुश रहेंगे ऐसा लोगों ने सोचा, लेकिन डालमिया जी रंगीन मिजाज के इंसान थे और फिर इनकी शादी एक पंजाब की युवती प्रीतम से होती है। प्रीतम जो थी सो आधुनिक तौर तरीके वाली सुंदर युवती थी और प्रीतम से इन्होंने गुपचुप शादी कर ली और जब इन्होंने इसके बारे में दूसरी पत्नी दुर्गा और परिवार को बताया तो बहुत सारे विरोध किए गए थे। फिर दो शादियाँ गुप्त इन्होंने और भी किया था। उसके बाद इन्हें एक दिनेश नंदिनी नाम की एक कवित्री पसंद आ गई। डालमिया जी ये सारी शादी करने के बाद भी, आपको प्रीतम से शादी करने के बाद भी डालमिया जी को राजस्थान की एक उभरती हुई कवित्री थी। उस समय कवियों का बहुत सम्मान होता था। अब फ़िल्म इंडस्ट्री हो गई है ना, उस समय फ़िल्में कम, कविताएँ, नाटक ये सब ज़्यादा होते थे। तो उस समय एक दिनेश नंदिनी नाम की कवित्री थी जो कि एक बार एक प्रोग्राम में इनको मिल गई और वहाँ पे डालमिया जी ने जब पुरस्कार समारोह हो रहा था तो जब डालमिया जी पुरस्कार उसे दे रहे थे तो उसी समय इनको पसंद आ गई और इन्होंने उससे भी शादी कर ली। और इससे शादी इन्होंने किया बनारस में जाकर के। उसके बाद बनारस में जाने के बाद जब इनकी पहली पत्नी प्रीतम जी ने इनके साथ दिक्कतें करना शुरू कर दी तो इन्होंने इस, इनको दिनेश नंदिनी जी को विदेश भेज दिया था। और वहाँ पे इन्होंने बहुत बड़ा सा घर उनको दे करके उनको कहा कि भैया अब तुम यहाँ से चले जाओ। छठी शादी जब इनका हुई थी तो छठी शादी में इनको घर वालों ने पूरा विरोध किया, क्योंकि उस टाइम तक डालमिया जी के अन्य जो बच्चे थे पहले शादी से, दूसरी शादी से, वो सब बड़े बड़े हो सके। यहाँ पे भी इनका दिल नहीं रुका और एक बार इनको अंग्रेज़ युवती पे दिल आ गया। डालमिया जी का अंग्रेज़ के साथ वर्ल्ड मूवमेंट पे ये जब थे तो उस समय वह अपने प्राइवेट विमान में कई देश में घूमने गए थे प्राइवेट विमान से ही, और अच्छा उन्हें रिस्पॉन्स मिला। दिनेश नंदिनी के साथ इसी सिलसिला में वो अमेरिका गए थे, वहाँ उनका दिल एक अंग्रेज़ युवती पे आ गया और अपनी किताब में जो इनकी बेटी नीलिमा जी हैं उन्होंने लिखा कि अमेरिका में उनके पिता का दिल एक अंग्रेज़ युवती पे आ गया। हालाँकि फिर ये प्रकरण खत्म भी हो गया और वहाँ पे ये उस युवती से शादी नहीं किए, दिल आया और वहीं पे वो दिल टूट गया। उसके बाद इनका एक बार फिर चर्चा में आए मोहम्मद जिन्ना की बहन थी फातिमा जिन्ना। कहा जाता है कि फातिमा जिन्ना से भी इनकी नजदीकियाँ थी। उनके बारे में कहा जाता है कि फातिमा जिन्ना अकेले ही रहती थी और इस पे भी एक संदेह रहा कि रिश्ता है या नहीं, क्योंकि जिन्ना और उनकी बहन के साथ जितने अच्छे रिश्ते डालमिया के थे, उससे, उस रिश्ते से लोगों को सिर्फ़ एक शक रहा, क्योंकि डालमिया जी रंगीन मिजाज के इंसान थे तो लोगों को लगता था कि शायद इनके साथ भी, फातिमा जिन्ना जी के साथ भी इनका कोई रिलेशन है। लेकिन इन सारी चीज़ों के बीच इतनी सुर्खी पे चढ़ा हुआ है यह इंसान डालमिया। एक समय आता है जब इनका नेहरू जी से विवाद हो जाता है और नेहरू जी से विवाद होना और इनके ज़िंदगी का दिन खराब हो जाता है, क्योंकि 1947 में आज़ादी के बाद उनका दिन बदलने लगता है। परिवार में बंटवारा हो जाता है, प्रधानमंत्री नेहरू से रिश्ते खराब हो जाते हैं, क्योंकि शादियाँ इतनी हो चुकी थी इनकी, पाँच छह शादियाँ थी, बच्चे बड़े हो गए, तो एलिगेशंस लगना ही था फैमिली में। एक दूसरे पे लड़ाई झगड़ा होने लगा। उसके बाद ये तीन साल के लिए जेल चले गए और जब लौटे तो उनके लिए स्थितियाँ बदल चुकी थी, देश आज़ाद हो चुका था और देश की स्थिति तब तक नेहरू जी कुछ अलग कर दिए थे और जो इनका रुतबा था, इनकी जो आर्थिक फाइनेंशियल पोजीशन थी, उन सबको ये दोबारा अपने नियंत्रण में नहीं कर पाए और 1978 में 85 इयर्स की उम्र में डालमिया जी का निधन हो जाता है, डेथ हो जाता है। तो ये थी डालमिया जी की कहानी। इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, डालमिया जी की ज़िंदगी से सीखिए। Thanks for watching, bye bye.